भूगोल के विकास का क्रम, डेवलपमेंट ऑफ ज्योग्राफी, पहला लिखो प्राचीन काल, फर्स्ट है एंशिएंट पीरियड। प्राचीन काल में भूगोल के विकास को सबसे ज्यादा ताकत देने वाले थे ग्रीक। ये ग्रीक सभ्यता आप लोग जानते हैं ना, जो ग्रीक सभ्यता थी यूनानी सभ्यता के साथ, ये अपने समय की जो रोमन साम्राज्य जिसे हम लोग कहा जाता है, ये अपने समय की सबसे ज्यादा उन्नत सभ्यता थी। ज्ञान, विज्ञान, दर्शन, बड़े-बड़े विद्वान यहां पर हुए और उन्होंने हर तरह की ऊंचाइयों को प्राप्त किया। तो जो एंशिएंट पीरियड है, लिखो प्राचीन काल, इसमें सबसे अधिक लिखो, इसमें सबसे अधिक योग-, योगदान ग्रीक भूगोलवेत्ताओं का था, ग्रीक ज्योग्राफर्स, जिसमें पहला नाम सम्मान से लिया जाता है हेरोडोटस का, हेरोडोटस। दूसरा अरिस्टोटल, अरस्तु जिसे कहते हैं, अरस्तु जबरदस्त विद्वान हुआ करते थे। और तीसरा नाम लिया जाता है इरेटोस्थनीज का, इरेटोस्थनीज। दूसरा काल है हमारा भूगोल के विकास में, दूसरा कालक्रम, उसको बोलते हैं मध्यकालीन काल, मेडाइवल पीरियड या पूर्व आधुनिक काल, इसको पूर्व आधुनिक काल भी कहते हैं, प्री मॉडर्न पीरियड और मेडाइवल पीरियड। देखो दूसरा काल है हमारा मध्यकालीन काल या पूर्व आधुनिक काल। देखो इसका कालवर्ष, इसका कालवर्ष सत्रहवीं शताब्दी रही है, सेवनटीन सेंचुरी, सत्रहवीं शताब्दी, यानी सन 1601 से लेकर ये मध्य जो है 1700 तक ये समय रहा, सत्रहवीं शताब्दी, सेवनटीन सेंचुरी। लिखो यह वह काल था, अगला पॉइंट लिखो, सब पॉइंट्स में लिखते जाओगे, सारे पॉइंट्स में, एक बार घर जाओ, एक बार रिवीजन करो, सारा का सारा नोट्स तुम्हें याद होना चाहिए। देखो यह वह काल था जहां पर पहली बार, it was the beginning of a new scientific geography, पहली बार वैज्ञानिक भूगोल की अवधारणा रखी गई, जहां पहली बार वैज्ञानिक भूगोल की अवधारणा रखी गई, पहली बार वैज्ञानिक भूगोल की अवधारणा रखी गई। What in by scientific geography? थोड़ी देर पहले मैंने आपसे बताया था कि जो कुछ भी उन्होंने देखा था उसको उन्होंने भूगोल नाम दिया। What in by scientific geography? Scientific geography किसे कहते हैं?
The find reasons that why the find reasons that why your place in life.
Define reasons. और शाबाश, सभी लोग बोलो, वैज्ञानिक भूगोल किसे कहते हैं? तर्कसंगत, शाबाश, बहुत बढ़िया, और वेल डन, बोलो।
जहाँ रीजन छुपा हो कि ये ऐसा ऐसा क्यों बना है? रीजन ढूंढना शुरू होता है।
साइंटिफिक, साइंटिफिक ऑब्जर्वेशंस किसे कहते हैं?
सर सर जिसमें
साइंस से कनेक्ट कर दिया होगा।
साइंस क्या होता है?
सर जिसमें हर चीज़ को परखा जाता है और रिजल्ट
परखा जाता हो। That's one, one next one is जिसको परखा जा सके, जिसके सिद्धांत उपलब्ध हो आपके पास कि भाई जरूरी नहीं है कि इस बार मैं मार्कर को नीचे छोड़ूं तो नीचे गिरे, हो सकता है ऊपर चला जाए। बोला नहीं, there is a law of gravity. ये क्या है? गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत। अगर आप मार्कर छोड़ोगे, पृथ्वी हर वस्तु को अपनी ओर क्या करती है? आकर्षित करती है। तो ये किधर आएगा? नीचे। ऐसा तो नहीं होगा कि हिस्ट्री वाली क्लास में ऊपर चला जाए, नहीं होगा ना। क्यों? क्योंकि ये एक सार्वभौमिक नियमों से बंधा हुआ है। तुम चाहे इस क्लास में गिराओ चाहे उस क्लास में गिराओ, ये गिरेगा कहां? नीचे ही गिरेगा। सो, इसका सीधा सा मतलब है साइंटिफिक ज्योग्राफी का मतलब होता है यहाँ ऑब्जर्वेशंस होने चाहिए, यानी यहाँ प्रेक्षण होगा, ये नियमों के ऊपर आधारित होगा। जो साइंटिफिक ज्योग्राफी किसके ऊपर आधारित होता है? नियमों के ऊपर आधारित होता है। ठीक है कि अगर जल आ रहा है तो जल ऊपर से नीचे आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि ये ढाल के अनुरूप बहता है, अकॉर्डिंग टू द स्लोप। तो ये क्या है? ये नियम है। तो ये नियम आधारित जो भूगोल होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Scientific geography. इससे पहले क्या था? इससे पहले ऑब्जर्वेशन था कि भाई हमने जो देखा हमने वो बता दिया कि भैया ये पहाड़ है, हाँ भाई पहाड़ है, ये पठार है, हाँ भाई पठार है, लेकिन ये यहां क्यों है, कैसे इसकी ऊंचाई है? अब हम क्वेश्चन पूछेंगे ना कि भाई एंडीज की ऊंचाई दूसरी है, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई ऊंची, दोनों पहाड़ दोनों बराबर बनने चाहिए थे, तो आखिर दोनों की ऊंचाई में अंतर क्यों आया, पूछोगे ना, तो ये उसका जवाब देता है। लिखो तो पहली बार यहां पर लिख लो, यहां पे वैज्ञानिक भूगोल की शुरुआत हुई। तो वैज्ञानिक समझ गए, तर्क पे आधारित था, प्रेक्षण पर आधारित था और नियमबद्ध था। ठीक है, on the basis of law, principles and observations. इसमें पहला नाम आता है क्रिस्टोफर कोलंबस का। कोलंबस ने क्या काम किया था?
इंडिया का
इंडिया को
सर अमेरिका।
निकला था, इंडिया के लिए पहुंच गया था।
अमेरिका।
अमेरिका की खोज किसने की थी? कोलंबस। ठीक है, लिखो क्रिस्टोफर कोलंबस, पहला नाम आता है इसमें क्रिस्टोफर कोलंबस। दूसरा वास्को डिगामा, ये आया था भारत, पुर्तगाली था, भारत आया था। नेक्स्ट वन है Ferdinand Magellan, F E R D I, F E R है, D I N E N D, Ferdinand Magellan, F Magellan भी कहते हैं। ये वो व्यक्ति था, पहले क्या होता था, अंधकार युग चलता था। अभी मैं तुम्हें हेलियोसेंट्रिक और जो है वो जियोसेंट्रिक बाद में पढ़ाऊंगा, इसके बाद जब हम आएंगे तो उसमें क्या था, एक ख्याति थी और ये माना जाता था कि जैसे समुद्रों के अंदर पृथ्वी चपटी है। आज हम क्या जानते हैं पृथ्वी कैसी है हमारी, स्फेरिकल है। ठीक है, तो स्फेरिकल का मतलब अगर एक पॉइंट से चलो तो दूसरे पॉइंट पर वहीं पहुंच जाओगे। पहले मानते थे कि जहां तक देख रहे हो तो पृथ्वी चपटी दिखाई पड़ती है, समुद्र में तुम देखोगे तो कैसे दिखाई पड़ेगी, वो जा रही है वैसे जा रही है। और माना जाता था, जो अंधकार युग था वो माना जाता था अगर तुम पृथ्वी के किनारे गए तो पाताल में घुस जाओगे।
ठीक है, डूब जाओगे। तो उस समय लोग क्या करते थे, ज्यादा दूर निकलते नहीं थे। ये बात हो रही है 1500 की ईस्वी, 1521, 1522 ईस्वी की। तो लोग जो है उससे पहले मानते थे कि जो आगे पाताल है, पाताल में नरक है, और एक बार जहाज तुम्हारा नरक में पहुंच गया, हेल में पहुंच गया, तो जो, अ, मतलब तुम्हारे पापों का हिसाब किया जाएगा और वहां तुम्हें जो है वो भाले में भोंक भोंक के मार देंगे। तो ज्यादातर लोग दूर नहीं जाना। ये उस समय के सेगमेंट था। एक व्यक्ति था एफ मैगलन, इसने शर्त लगाई कि चलो मैं दुनिया घूम के आता हूं। लोगों ने कहा नहीं मर जाओगे, ठीक है, डूब जाओगे, आगे जाओगे देखो ऐसे टप्प से जहाज अंदर डूब जाएगा, ठीक है, पाताल का रास्ता शुरू। बोले ठीक है कोई बात नहीं है। तो नतीजा क्या हुआ कि, अ, इसने अपनी पूरी संपत्ति दांव पे लगा दी और बोला गया कि आप दो साल के अंदर वापस आओगे, अगर इसी जगह यहां पहुंच गए, अगर तुम कहते हो कि पृथ्वी गोल है और पाताल नहीं है तो तुम जहां से चले हो वहीं आकर रुकोगे। बोले ठीक है, तुम दो साल के अंदर अगर वहीं आ गए तो जितना तुमने दांव पे लगाई है उसका तुम्हें दुगना दिया जाएगा, और नहीं पहुंचे तो तुम्हारी सारी संपत्ति जब्त कर ली जाएगी। ये निकल पड़ा, साहसी था ये, और ये निकल पड़ा कि मैं घूम के आता हूं, सेम जगह पहुंचूंगा। अगर सेम जगह पहुंच गया तो दुनिया कैसी है, गोल है, ठीक है, दैट्स अ स्फेरिकल शेप। और नहीं पहुंचा, डूब गया, तो फिर क्रिश्चियनिटी, इसने क्रिश्चियनिटी को चैलेंज किया। अब ये जो है वो निकल पड़ा, आगे चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, और शर्त थी कि आपको नए साल की संध्या पर दो साल के अंदर यहां पहुंचना है। ये पहुंचा तो इसके कैलेंडर में एक दिन आगे बढ़ गया, ठीक है। अब आगे तुम्हें पढ़ाऊंगा इंटरनेशनल डेट लाइन। इसके कैलेंडर में एक, इसके कैलेंडर के हिसाब से एक तारीख हो गई थी, और इसने शर्त क्या लगाई थी कि इकतीस तारीख तक ये पहुंच जाएगा। अच्छा, ये सोचा यार अब तो मैं लेट हो गया, मेरी सारी संपत्ति तो छिन गई, लगा रोने, बहुत उदास हो गया। तो जाके इसने फिर चर्च में अपना जो है सर झुका लिया, बोला अब तो मेरे पास कुछ बचा नहीं, मैंने इतनी मेहनत की, अपना सब कुछ दांव पे लगा दिया, मेरा सब कुछ छीन लेंगे, मैं एक दिन लेट हो गया। पहुंचा, तब तक क्या देख रहा है कि कुछ लोग जो है वो उल्लास के साथ चर्च के अंदर एंटर कर रहे हैं, वहां पे बहुत माहौल बन रहा है। बोले आप लोग इतना खुश क्यों हो रहे हैं? बोले अरे अभी नया साल शुरू होने वाला है। बोले नया साल शुरू नहीं होने वाला, मेरे कैलेंडर कह रहा है कि नया साल तो आ चुका है, आज तो एक तारीख है। बोले तुम पागल हो गए हो, आज थर्टी फर्स्ट है और अभी तो रात होने वाली है। तो आगे चलकर ये खुशी से मारे एकदम पागल हो गया और उसको इसका जितना भी डूबा हुआ था सब सारा पैसा मिला। आगे चलकर इसी पर हम लोगों ने बेस बनाया और हमने इंटरनेशनल डेट लाइन का कॉन्सेप्ट रखा कि किस प्रकार 24 घंटे आगे या 24 घंटे पीछे जाने पर पूरे जो है वो, अ, लैटिट्यूड्स घूमने 180 डिग्री जब हम घूमते हैं तो एक दिन का अंतर आ जाता है, या तो एक दिन आगे या एक दिन हम पीछे चले जाते हैं। आगे चलकर जो समय की अवधारणा रखी गई वो इसी व्यक्ति के खोज पर आई और वो मिथक हमेशा के लिए टूट गया कि आगे पाताल है, पृथ्वी चपटी है और अगर पाताल के आगे गए तो डूब जाओगे। इस व्यक्ति ने क्रांति पैदा कर दी। इन्हीं की खोजों का परिणाम था कि लोग अपना जहाज वहाज लेके निकल पड़े और आगे चलकर यूरोपियन ने पूरी दुनिया पे कब्जा किया। उन्हें समझ में आ गया कि आगे हमारे रास्ते हैं, कोई पाताल वाताल नहीं है, कोई हम डूबने नहीं जा रहे हैं, ठीक है, और हमारा जहाज भी नहीं डूबेगा। और उन लोगों ने हिम्मत दिखाई और उस हिम्मत दिखाकर उन्होंने क्या किया, पूरी दुनिया पे आगे तुम्हें पता ही है कि चाहे अफ्रीका हो, चाहे इंडिया हो, चाहे चाइना हो, सब पर उन्होंने क्या किया, अपना कब्जा किया। ये पुर्तगाली, डच, ब्रिटिश, फ्रांसीसी, ये सारे यूरोपियन, इन्होंने इसकी खोज का बड़ा लाभ उठाया। और अगला नाम है थॉमस कुक।
सब जो ऑफिस जाना है।
हाँ कहां पे तुम्हारी क्लास का टाइम क्या रहेगा फिर?
मैं तीन चार दिन ही रहेगा, फिर नाइट शिफ्ट जाएगी तो
ठीक है, कोई बात नहीं, ठीक है, निकल जाओ।
Thank you sir.
अगला नाम है थॉमस कुक। थॉमस कुक की क्या खास बात थी? इसने ऑस्ट्रेलिया की खोज की, एग्जाम में आ चुका है थॉमस कुक। ये वो व्यक्ति था जिसने ऑस्ट्रेलिया की खोज की, डिस्कवर ऑस्ट्रेलिया। तो इस समय के जो जियोग्राफर्स थे वो बेसिकली एडवेंचरर्स थे, सभी जहाज लेके निकले। इन लोगों ने इस समय क्या किया था, नए नए समुद्री रास्तों की खोज की, नए द्वीपों की खोज की। इसका सबसे बड़ा फायदा यह मिला, इससे पूरी दुनिया का मैप बनाने में मदद मिली। पहले तो ग्रीस को लगता था जहां तक रोमन एम्पायर है वही पूरी संसार, वो यही मानते ही थे, जहां जहां तक रोमन एम्पायर है वही संसार है, इसके बाद तो पानी पानी है। ठीक है, मौका मिलेगा तो तुम्हें उस समय का मैप दिखाऊंगा कि टॉलमी ने मैप कैसा बनाया था। हवाएं जो है वो देवता चलाते थे, फूंकते थे तो नाव चलती थी। ठीक है, तो उनका ये सब मिथक था उनका मान, क्योंकि साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन नहीं था। इन लोगों ने पूरी दुनिया के मैप को बनाने में मदद की। इन्होंने अपने ट्रैवलिंग के रास्तों को बताया कि यहां से यहां तक जा सकते हैं, और इस आगे चलकर इन्होंने ही यूरोप को एक्सप्लोरेशन दिया। तो ये वो काल था जिसकी वजह से यूरोप में एक्सप्लोरेशन शुरू हुए और ईस्ट इंडिया कंपनी बनी, फलाना कंपनी बनी, और फिर इन्होंने पूरी दुनिया पे कब्जा कर लिया नए रास्तों की खोज करके। यही थे आके बताते थे, अरे यार ये ईस्ट में तो सोना बहता है, भारत और चीन जो है वहां पे सोने की नदियां हैं। इन्हीं कमबख्तों ने कहानियां सुनाई थी, इसलिए हम जो है गुलाम हुए आगे चल के। हाँ,
ये थॉमस कुक कौन से मतलब किस समय की बात है ये?
ये सभी सत्रहवीं शताब्दी 1500 से लेके 1700 का समय है। ये मेडाइवल पीरियड। मेडाइवल कब से कहते हैं? मेडाइवल हमारा 1200 से शुरू होता है और सत्रह साढ़े सत्रह सौ तक जाता है। ठीक है, मेडाइवल की जो सही शुरुआत मानी जाती है वो सन 1200 से मानी जाती है। नेक्स्ट लिखो, मॉडर्न पीरियड, आधुनिक काल। आधुनिक काल में अब हमने पृथ्वी के ऑब्जर्वेशन शुरू किए। अब हमारे पास विज्ञान आगे बढ़ चुका था, अब केवल समुद्री रास्तों तक खोजने तक हमारा भूगोल नहीं रह गया था। अब अगर कोई चट्टान है तो पहले हमें माना जाता था कि ये पर्वत जो है, this mountain is made by rocks. हमने पता किया कि कौन सी रॉक्स, हमने देखा कि टाइप्स ऑफ रॉक्स भी होती हैं, हर रॉक एक जैसी नहीं होती है, रॉक्स के अंदर मिनरल होते हैं। अब हमारा उद्योग धंधा पूरी दुनिया का बढ़ने लगा था। जब ये यूरोपियन हर जगह पहुंच गए तो उनके संसाधनों को खींच कर लाने लगे, तो नतीजा क्या हुआ, यूरोप की इकोनॉमी ग्रो करने लगी। आगे चलकर धीरे धीरे एक टाइम आता है जब जेम्स वॉट, 1776 वो समय था जब जेम्स वॉट ने भाप के इंजन का आविष्कार कर दिया और मनुष्य के हाथ एक जादुई तंत्र लग गया जिसके हम लोग कहते हैं स्टीम पावर। ठीक है, यानी कि भाप का इंजन वो बनाना उसने शुरू कर दिया और वहां से इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन आया। तो जब इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन यानी औद्योगिक क्रांति आती है तो उसको कच्चे माल की जरूरत पड़ती है, अलग अलग तरह के खनिजों की जरूरत पड़ती है। मान लो एक स्टील फैक्ट्री तुमने लगा दी, लेकिन स्टील फैक्ट्री के लिए इनपुट क्या दोगे? आयरन ओर, लौह अयस्क दोगे। लोहा का जो कच्चा लोहे को पिघलाया जाएगा तभी तो स्टील बनेगा। तो मुझे कच्चा लोहा चाहिए, और ये कच्चा लोहा कहां छुपा हुआ था? ये माइंस में, चट्टानों के अंदर छुपा हुआ था। अब हमने भूगोल को नए तरीके से देखना शुरू किया। ठीक है, लिखो, इसमें तीन प्रमुख भूगोल वेत्ताओं का योगदान है। Three important geographers are there. Number one Humboldt, number two Ritter, Ritter और नंबर तीन रैटजेल, रैटजेल। ठीक है, इन तीनों को बड़े सम्मान से नाम लिया जाता है। इन्होंने भूगोल को खंडों में बांट दिया। अभी तक भूगोल एक कहलाता था, अब भूगोल ने इन्होंने क्या किया, भूगोल के अंदर एक नई शाखा शुरू की, जियोलॉजी। अब जियोलॉजी मतलब क्या होगा, वो पृथ्वी की चट्टानों और मिनरल्स के बारे में बात करेगा। ठीक है, इन्होंने भूगोल को कई हिस्सों में बांट दिया ताकि उसका विशेष अध्ययन शुरू हो सके। जैसे तुम लोग कभी, अ, मेडिकल साइंस के बारे में बात करते हो तो मेडिकल साइंस में तुम जाओगे तो एक डॉक्टर आएगा जो सर्जरी करेगा, एक आई स्पेशलिस्ट होगा, एक ईयर ईएनटी वाला होगा, होता कि नहीं होता है, एक ऑप्थेल्मो होता है, एक न्यूरो होता है, होता है। इस तरह मेडिकल साइंस के कई ब्रांचेस होते हैं, शरीर के हर अंग के लिए एक ब्रांच बना दिया। डेंटिस्ट होगा, वो दांत का केवल बात करेगा, क्लियर है। एक प्लास्टिक सर्जन होगा, वो केवल प्लास्टिक सर्जरी पे बात करेगा। इसी तरह भूगोल को इन्होंने क्या किया, इसके विशेष अध्ययन के लिए इन लोगों ने एक नई शाखाओं को जन्म दिया, जैसे जियोमॉर्फोलॉजी जो केवल भू आकृतिक विज्ञान पे बात करेगा। हमारे, अ, राजा हैं, इन्होंने एम्पायर खड़ा कर लिया, हमें लगा ये जो कह रहे हैं वही सही है, हमारे नेता वेता भी इन्हीं को फॉलो करने लगे। लेकिन जो हमारे पास था वो इनके पास नहीं था। हमारे पास मेटाफिजिक्स थी, ठीक है। मेटाफिजिक्स का मतलब होता है उसको आप लैब में टेस्ट नहीं कर सकते, वो इंटेलेक्चुअल था। आगे चलकर आइंस्टाइन ने इसी मेटाफिजिक्स को आगे बढ़ाया था, तो आइंस्टाइन की जो थ्योरीज थी आज जाके हम उसको प्रूव कर पा रहे हैं, उसमें भी टाइम लग रहा है, सौ सौ सवा सौ साल हो रहे हैं, अब जाकर हम प्रूव कर पा रहे हैं। तो मेटाफिजिक्स में जैसे मान लो महर्षि कणाद थे, अब महर्षि कणाद ने बताया कि ये जो पूरा उन्होंने सूत्र दिया उसका कि ये जो पूरा ब्रह्मांडे अणुओं से मिलकर बना, मेड बाय द मॉलिक्यूल्स। आगे चलकर 1700 समथिंग में डाल्टन आता बोलता है कि जो हर मॉलिक्यूल है वो उसमें एटम जो है वो मिलकर बना हुआ है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से। ये महर्षि कणाद ने तब बता दिया था।
लेकिन सर मैंने अभी पीछे सुना था कि जो आइंस्टीन की theory E equal to M C square, उसको इन्होंने गलत प्रूव कर दिया, बोल रहे हैं ई इक्वल टू एम हो गया, सी स्क्वायर को हटा दिया।
अभी बहुत सी चल रही हैं, उस पर बहुत से विवाद चल रहे हैं, वो अभी विषय नहीं है बातचीत करने का। उसके पीछे रीजन है कि अब लाइट से भी तेज चलने वाले एक अणु की खोज हो गई है, बट वो मैथमेटिकल हुई है, रियली में नहीं हुई है। ठीक है, खगोल विज्ञान जब पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा हमारे पास केवल 4% नॉलेज है, 96% तो अननोन है। तो हमारे लोग जो थे वो मेटाफिजिक्स के मास्टर थे, उसका मैं एक अलग क्लास लूंगा ताकि आप लोगों को पता चले कि भारतीयों का क्या-क्या योगदान रहा, और भारतीयों का योगदान बहुत जबरदस्त था। लेकिन एक समय आता है जब, अ, मैकाले आता है तो हमसे हमारी जड़ों को काट देता है और वहीं से हम डंप हो जाते हैं। नहीं तो हमारे पास जबरदस्त ज्ञान विज्ञान था, कम से कम एस्ट्रोजियोफिजिक्स में हमारी टक्कर देने वाला कोई नहीं था।